कपूर खानदान में जन्हें कहा जाता रहा दि हैंसम कपूर हम बात कर रहे हैं लेजनरी आक्टर शशी कपूर की एक डाल पर तोता बोले एक डाल पर तोता बोले एक डाल पर मैंना दूर दूर बैठे हैं लेकिन प्यार तक्र भी है ना हो लो है शशी कपूर सहाब का जन्म 18 मार्च सन 1938 कोलकाता में हुआ शशी कपूर सहाब के पिता प्रित्फी राजकपूर एक थेटर आर्टिस थे थेटर कंपरी चलाते चलाते वो फिल्मों में भी काम किया करते थे और बाद में शशी कपूर के बड़े भाई राजकपूर ने भी फि शशी कपूर राजकपूर के बच्मन का करदार निभाते नजर आए बड़े होते होते तक शशी कपूर अपने पिता प्रित्फी राजकपूर के साथ थेटर से जुड़ गए तोर करते रहे और स्टेज पर एक्टिंग भी जब फिल्मों की बात आई तो शशी कपूर ने अपने बड़े भाई राजकपूर की फिल्मों में बतौर असिस्टेंट डारेक्टर भी काम किया फिल्म्स लाइक श्रीमान सत्यवादी और दुलहाद दुलहन सन 1961 में बतौर फुल फ्लेज़ड हीरो शशी कपूर आये विद्ध फिल्म धर्म पुत्र जिसे यश्योपडा ने बनाया था तो ता मैना की कहानी तो पुरानी पुरानी हो गई तो ता मैना की कहानी तो पुरानी पुरानी हो गई शशी कपूर की एक्टिंग बहुत पसंद की जाती थी लेकिन तब भी उनकी फिल्मे चल नहीं रही थी और एक वक्त ऐसा था कि मीडिया ने कह दिया था कि शशी कपूर जिंक्स्ट हैं कोई भी हिरोईन इनके साथ काम करने पर राजी नहीं थी पर ऐसे में हिरोईन नन्दा ने शशी कपूर का हाथ थामा और उनके साथ फिल्मे की फिल्म जब जब फूल खिले के बाद नन्दा और शशी कपूर की जोडी सूपर हिट जोडी मानी जाने लगी और फिल्म जब जब फूल खिले के बाद ही शशी कपूर ने पलटके नहीं ले जाएंगे दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे मालनी परवीन बावी और मौश्मी चाठर जी के साथ भी आज तुम्हारा लग बहुत से रूपर है अच्छा प्राशा करो तुम मेरा लग लेलो मुझे कैश दे दो ये मिस्टर ये क्लब राका और रांगा का है और हुमारे कुछ असूल है ये ही ना कि भारी रखन जीतने वाला यहां से मुश्किल से भार जाता है चलो ठीक है है मुश्किल से भार जाएंगे शशी कपूर के सुनहरे करियर में उनकी जोड़ी अमिताब बच्चन के साथ भी खूप जमी फिल्म्स लैक सुहाग, दीवार, दो और दो पांच ये बात साबित करती हैं अगर अमिताब बच्चन साहब के साथ कोई कॉंप्लिमेंट करता था तो वो सिर्फ शशी कपूर थे यूँ तो शशी कपूर बच्चन साहब से उम्र में बड़े हैं लेकिन फिर भी फिल्म दीवार में अमिताब के छोटे भाई का रोल ने भाया पूरी सोला आने सच्ची मेरी प्रेम कहानी सुन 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 पूरी सोला आने सच्ची मेरी प्रेम कहानी इसमें दूद ही दूद नहीं जरा सा भी पानी चंचल गोरिये गने दिये पोरिये ओ चंचल गोरिये गने दिये पोरिये शाशी कपूर ने अपना खुद का प्रड़क्शन हाउस भी सेट अप किया जिसका नाम है फिल्म वालाज और इस प्रड़क्शन हाउस ने एक से बढ़कर एक क्लासिक फिल्म्स दी चाहे वो 1978 की जुनून हो 1981 की कल्यूग या फिर 36 चौरंगी लेन और उसके बाद फिल्म्स लाइक गजेता और उच्छ सबने शाशी कपूर को एक बहतर इंड प्रोड्यूसर साबित कर दिया एक ऐसा प्रोड्यूसर जिसे अच्छा सेनिमा बनाना आता था हुंग गुरू की तरा बजता ही रहा हूं मैं कभी इस पग में कभी उस पग में बंजता ही रहा हूं मैं असी के दशक के एंड तक शशी कपूर ने कारेक्टर रोल्स भी निभाने शुरू कर दिये और सन 1994 में एक ऐसी फिल्म आई जिसमें शशी कपूर ने एक शायर की भुमिका निभाई ये रोल शशी साहब ने इतना जबर्दस तरीके से निभाया था कि आज भी ये माना जाता है अगर मुहाफिस में कोई शायर का रोल कर सकता था तो वो सिर्फ शशी कपूर ही थे हम तो जुक कर सलाम करते हैं हम तो जुक कर सलाम करते हैं शशी कपूर सहाब ने हमेशा कहा कि उनकी वाइफ जैनिफर केंडल उनकी सबसे बड़ी इंस्पिरेशन रही और जैनिफर केंडल की जाने के बाद शशी कपूर बहुत अकेले पड़ गए ये वो वक्त था जब शशी कपूर ने थोड़ा वेट भी गेन कर लिया था पर इनकी लव स्टोरी बहुत अनोखी है जैनिफर केंडल के पिता भी एक थेटर कंपनी चलाया करते थे और जैनिफर स्टेज पर एक्टिंग किया करती थी और एक ऐसे हिटोर पर शशी कपूर की नजर जैनिफर جी पर पड़े और बस मन बना लिया कि शादी करूँगा तू जैनिफर से ही एक देशी लड़का और एक विदेशी लड़की ऐसा कॉंबिनेशन उस दोर में साथ आना बड़ा नामुम्किन सा लगता था लेकिन फिर भी शशी कपूर साहब ने हिम्मत की और जेनिफर जी के पिता से उनका हाथ मांग लिया ये करिश्मा तो देखो नजीब था उनके निकला है रिष्टा करीब था एधी करीब था शशी कपूर और जेनिफर जी के तीन बच्चे हुए कुनाल कपूर जरही शशी कपूर ने फिल्म विजेता में लॉंच किया था करन कपूर जो की एक सक्सेस्फफल मॉडल है और बेटी संजना कपूर जो शशी कपूर की थेटर कंपनी प्रिथी थेटर समभालती है भारतीय सिनिमा में शशी कपूर उन गिने चुने आक्टर्स में से हैं जिनोंने स्टेज और फिल्म्स दोनों के बीच एक अच्छा खासा बैलेंस बनाया भारतीय सिनिमा के इतिहास में शशी कपूर सहाब का नाम हमेशा गर्व से लिया जाएगा मेरे पास कोटी है ना कार सजनी, ना थार सजनी, अड़का है तेरा दिल दार सजनी, ओ दिल दार सजनी, कोटी बंगला ना मुझे कार चाहिए, दिल चाहिए, दिल दार चाहिए, ओ दिल दार चाहिए, ओ ओ ओ ओ ओ ओ, चल फिर चलिये, सोनिये निबलिये, दिल की ही दुनिया बताएंगे, बुलु बुले, ले जाएंगे, ले जाएंगे, तेरी था, बट्की बॉली बॉली, ले जाएंगे. For more Bollywood updates and news, follow us on facebook.com slash ultrahindi and twitter.com slash ultrahindi.